जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले कि SSC CGL का जो फॉर्म भरा जा रहा है उसमें फोटो और सिग्नेचर को कैसे रिसाइज करना है। आप एकदम परफेक्ट साइज में फोटो और सिग्नेचर को बना पाएंगे, आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट नहीं होगा। तो आपको इस वीडियो में हम Complete जानकारी देने वाले हैं दोस्तों, तो वीडियो का एंड तक जरूर बने रहिएगा जिससे कि आपको Complete जानकारी स्टेप बाय स्टेप मिल सके। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम आपको नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू दिखाना चाहेंगे। ये देख लीजिए, फोटो सिग्नेचर आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। आपका फोटो जो है वो 3 जनवरी 2023 के बाद का होना चाहिए या उससे पहले का आपका फोटो नहीं होना चाहिए। 3 महीने मतलब आपके फोटो पुरानी नहीं होनी चाहिए आज की डेट से। तो दोस्तों यहाँ पे फोटो का साइज जो है 20 के बी से लेकर 50 के बी तक होना चाहिए, जिसका फॉर्मेट जेपीजी जेपीईजी में होना चाहिए। दोस्तों इमेज का साइज यहाँ पे कुछ प्रकार से देख सकते हैं और आप सिग्नेचर का भी साइज देख सकते हैं। दोस्तों हम आपको बताते हैं फोटो को आपको कैसे रिसाइज करना है, कैसे बनाना है एकदम परफेक्ट साइज में, जिससे कि आपको फॉर्म जो हो वो रिजेक्ट ना हो। दोस्तों सबसे पहले आपको एक ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों इस वेबसाइट की मदद से हम आपको बताएंगे आपको फोटो को कैसे रिचार्ज करना है। सिंपली आपको अपलोड फोटो, अपलोड इमेज में आप सेक्शन पे आपको आना है। सिंपली आपको सिलेक्ट फाइल, जो भी आपकी फाइल है उस फोटो को आप सिंपली यहाँ से चूज कर लेंगे। दोस्तों हम आपको दिखाना चाहेंगे हमारा फोटो जो है अभी प्रेजेंट टाइम में 160 केबी का यहाँ पे है। इसको हम सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपसे कुछ यहाँ पे सेटिंग्स बोली जाएंगे। यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन में आपको आना है। यहाँ पे सेटिंग्स में आपको यूनिट जो आपको है इंच दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको इसको सेंटीमीटर में कर लेना है, क्योंकि हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में यहाँ पे आपका जो साइज है वो 3.5 सेंटीमीटर विड्थ इसकी जो है वो सेंटीमीटर में है और हाइट जो है इसकी 4.5 सेंटीमीटर में है। तो सिंपली आपको यूनिट को सेंटीमीटर में करने के बाद विड्थ आपकी जो है वो 3.5 सेंटीमीटर कर लेना है और हाइट आपकी जो है 4.5 सेंटीमीटर इसको कर लेना है। दोस्तों इतना करने के बाद आपको फॉर्मेट में आपको जेपीजी रहने देना। जेपीजी रहने के बाद आपको सिंपली यहाँ शो अदर सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हो शो अदर सेटिंग पे आपको सिंपली क्लिक करना है। अदर सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे थोड़ा सा, तो आपको अदर सेटिंग में यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। मैक्सिमम फाइल साइज, अपना जो फाइल का साइज है वो मैक्सिमम कितना रखना चाहते हैं। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे जो फोटो का हमारा साइज है वो 20 केबी से लेकर 50 केबी के बीच होना चाहिए। मतलब 50 केबी से आपका फोटो वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वरना जो वो CGL पे वो अपलोड नहीं होगा और 20 केबी से कम भी नहीं होना चाहिए। तो सिंपली आपको मैक्सिमम फाइल साइज वाला यहाँ पे फाइव या फाइव जीरो मतलब फिफ्टी आपको कर देना है। आपका यूनिट यहाँ पे ध्यान रहे, यूनिट में आपको केबी रखना है। मैक्सिमम फाइल साइज जो यहाँ पे दिखाया गया है फिफ्टी, बीस से पचास केबी, तो पचास केबी आपको मैक्सिमम वाला यहाँ पे यूनिट रखना है और यूनिट में आपको केबी रखना है। आपको यहाँ पे ध्यान रहे केबी एमबी ना हो, सिंपली आपको केबी ही रहने देना है, यानी पचास केबी आपका होना चाहिए। दोस्तों डीपीआई में आप इसको 300 यहाँ पे होगा तो आप इसको 100 कर सकते हैं, 200 कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाले। दो, दोस्तों इतना चीज़ करने के बाद आपको फिर से चेक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सारी सेटिंग्स वो भर गई है। दोस्तों यहाँ पे कुछ यहाँ पे ऐड आएंगे, इसको आपको इग्नोर करना है। सिंपली आपको यहाँ पे नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट डाउनलोड यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपका फोटो यहाँ पे देख सकते हैं प्रोग्रेस में आ गया। अब हमारा फोटो जो है वो बन रहा है और जो जल्द ही हमारे डाउनलोड फोल्डर में वो डाउनलोड होके आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फोटो जो है यहाँ पे इस प्रकार से डाउनलोड हो गया। चलिए हम आपको डाउनलोड फोल्डर में दिखा देते हैं तो हमारा जो फोटो है वो डाउनलोड होकर कितने केबी का जो है मैक्सिमम वो तैयार हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हो फोटो जो हमारा वो डाउनलोड हो गया है और फोटो की जो साइज़ है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए कुछ इस प्रकार से मिलेगा कि हमारा साइज़ जो है एकदम परफेक्ट साइज़ में सैंतालीस पॉइंट वन के बी का हमारा फोटो बन के तैयार हो गया। चलिए दोस्तों हम आपको बता देते हैं सिग्नेचर को आपको कैसे जो है वो जो है रिसाइज करना है। तो सिंपली आपको अपलोड न्यू फोटो पे यहाँ पे क्लिक करना है। अपलोड न्यू फोटो पे क्लिक करेंगे आप इंटरफेस पे आ जाएंगे ऑफिशियल यहाँ पे आप वेबसाइट के जो फोटो बनाने की है यहाँ पे सिंपली आपको सिलेक्ट फाइल में आपको सिंपली फिर वही मेथड से आपको फोटो को अपना जो भी सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करके दोस्तों हमारे सिग्नेचर का साइज जो है चौवालीस पॉइंट आठ के बी का प्रेजेंट टाइम में है। जो हमको सिग्नेचर चाहिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो सिग्नेचर हमको मांग रहा है अलाउड फाइल साइज दस के बी से लेकर बीस के बी तक आपको ध्यान से देखना है। दस के बी से लेकर बीस के बी तक आपका फाइल साइज होना चाहिए। फॉर्मेट जेपीजी होना चाहिए दोस्तों। डायमेंशन जो इसका इमेज का साइज डायमेंशन है वो फोर सेंटीमीटर होना चाहिए, इसकी विड्थ होनी चाहिए इंटू टू सेंटीमीटर इसकी हाइट होनी चाहिए। दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान देना है कि आपका हाइट जो है वो दो सेंटीमीटर और विड्थ आपकी चार सेंटीमीटर है। तो दोस्तों आपको सिंपली आना है वेबसाइट पे। आने के बाद यहाँ पे आपको यूनिट में सेंटीमीटर आपको रहने देना है। सेंटीमीटर के बाद आपको विड्थ आपसे यहाँ मांग रहा है फोर सेंटीमीटर आपकी विड्थ मांग रही है और जो आपकी हाइट है वो दो सेंटीमीटर मांग रही है। आपको आपको फिर से दिखाना चाहेंगे विड्थ जो हमारा चार सेंटीमीटर है, विड्थ और, और हाइट जो हमारा है वो दो सेंटीमीटर होना चाहिए। ये सारी चीज़ें देख लेने के बाद आपको विड्थ हाइट फोर और टू हाइट आपको हो गई, जेपीजी आपका फॉर्मेट रहने वाला। दोस्तों आपको अदर सेटिंग में आना है। आपका फाइल साइज अब जो है वो दस के बी से लेकर बीस के बी, मतलब दस से बीस के बी के बीच होना चाहिए। तो सिंपली आपको करना क्या है, मैक्सिमम जो फाइल साइज होता है बीस के बी आपको है, उसको आपको मैक्सिमम वाले को यहाँ पे सिंपली फाइल साइज में आपको बीस यहाँ पे एंटर कर देना है। सिंपली आपकी यूनिट के बी रहेगी। दोस्तों डी पी आई वगैरह आप हंड्रेड या दो हंड्रेड वो रख सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सिंपली आपको फिर से नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको नेक्स्ट डाउनलोड कर देना है। दोस्तों आप ये मेथड जो है वो अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, कंप्यूटर से, गूगल क्रोम ब्राउज़र का इस वेबसाइट के माध्यम से इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर दोस्तों कोई दिक्कत आती है तो आप डायरेक्टली हमें मैसेज कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके सारे सवालों के जवाब हम पूरी पूरी देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फाइल है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से डाउनलोड हो गया। आपको डाउनलोड फाइल में हमको दिखा देते हैं। जो हमारा फाइल का साइज है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपका जो है देखिए कितने केबी का बनके तैयार हुआ है, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो हमारा फाइल साइज वो अट्ठारह पॉइंट फाइव मतलब अट्ठारह पॉइंट पाँच से जो है केबी का बनके तैयार हो गया। तो कुछ ये मैटर था फोटो और सिग्नेचर को जो है वो रिसाइज करने का। अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत आए तो आप डायरेक्टली जो है वो कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके पूरे क्वेश्चन के जवाब देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों जल्द ही आपको वीडियो मिल जाएगी फोटो और सिग्नेचर जो आपका जो है फोटो, कौन से फोटो एक्सेप्ट होंगे, कौन से फोटो जो वो रिजेक्ट कर देंगे, आपको जल्द ही इसी चैनल पे आपको जो आपको वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको सभी जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर अभी भी नहीं समझ में आई तो जरूर आप कमेंट करके पूछेगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।